कि सिर्यल उडान में इमली जब विवान के कम्रे में पहुंचती है तो कम्रे की हालत ठीक नहीं होती सब सामान इधर-उधर बिख्रा पड़ा रहता है वो कम्रे की ऐसी हालत देख उसे ठीक करने ही जा रही होती है कि तब ही विवान वहां आ जाता है और इमली पर चिलाने और वो नहीं चाहता है कि इमली उसके कमरे में आए पर इमली बोलती है ये तो मेरा भी कमरा है तो विवान बोलता है कि मुझ पर तुम्हारा अब कोई हक नहीं है और ये बोलकर उसे कमरे से बाहर निकाल देता है वेल जब विवान इमली को कमरे से बाहर निकाल रहा होता है तब वहां सूरज पहुँच जाता है और वो इमली को समभाल लेता है विवान का ऐसा बिहेविया देख सूरज विवान पर गुस्सा करता है और फिर दोनों के बीच बहस हो जाती है इतना ही नहीं बहस होते होते द दूसरे से बुरी तरह लड़ने लगते हैं इमली बीच में बचाव की कोशिश करती है पर दोनों में से कोई नहीं सुनता है